हेलो एवरीवन वेलकम अगेन टू लर्ण व्रिदेतीमन आज हम करेंगे क्लास 6 का चैप्टर नमबर 7 जल संसाधन एवं संरक्षन चैप्टर पढ़ना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है यहां हम नदियों के बारे में छील के बारे में पढ़ेंगे जो की राजिस्थान से सम्मंदित है और आपके एक्जाम में यहां से देखिए 101% कुश्चन जो है वो आता ही है और सबसे ज़्यादा जोग्रफी में नदियों से प्रशन जो है वो अभी तक आये हुए है तो बि मिलेंगी चोटी क्लासिज में जो इनफॉर्मिशन है वो हो सकता है आपको बड़ी क्लासिज में ना मिले तो कोई भी क्लास जो है वो कम नहीं आखनी है पहली बात तो यह समझिए 2nd grade हो 1st grade हो आपके जोग्रफी में जो आपका राजिस्थान के जीके में जोग्रफी ठीक है यहाँ थोड़ी आपको कम इनफॉर्मिशन मिलेगी लेकिन कुछ ऐसी इनफॉर्मिशन भी हो सकती है जो आपको बड़ी क्लासिज में ना मिलें तो यह आपकी न्यू बुक है जो कि अभी तक बच्चे पूछ रहे हैं यह न्यू बुक है जो आपकी वर्तमान में स् तो सबसे पहले जानिए कि जल विभाजक यानि जल को बाटना तो ऐसी रेखा जो है तो अब वहाँ शेत्रों के बीच में जो भूमी उची उठ जाती है तो क्या होता है कि वर्षा का पानी जो है वह है अलग-अलग दिसाओं में प्रवाहित होने लगता है अब कोई भी उच भूमी होगी और वर्षा का पानी वहाँ पर पड़ेगा तो क्या होगा वो बिविन दिसाओं में पानी चला जाएगा तो उसे ही कहते हैं जल विभाजक रेखा जो भी उची भूमी उठ गई है उसे ही कहेंगे जल विभाजक रेखा ठीक है तो यहाँ पर राजिस्थान मे जल विभाजक रेखा कहा जाता है, और एक लाइन और याद रखिएगा, कि जो सहायक नदियां किसे कहते हैं, सहायक नदियां किसे कहा जाता है, तो ऐसी छोटी नदियां जो आगे चलकर किसी बड़ी नदी में मिल जाएं, मान लीजिए कि राजिस्तान में चंबल क्या है, ब तबी क्या है? सायक नदिया हैं. अपवाह शेत्रों के मध्य उच्च भूमी जो वर्षा जल को विविन दिसाओं में विवक्त कर प्रवाइत करती है, तो उसे क्या कहते हैं? उसे जल विभाजक रेखा कहते हैं. तो यहां लाइन वही है, दोनों कुश्यन में, लेकिन क्या है अलग-अलग तरीके से पूछ लिया गया है. तो एक्जाम में इसका विशेज ध्यान रखना है, ऐसा नहीं करना है कि मैम ने हमें तो केवल यही वाली लाइन लिखवाई थी. बस आपको क्या है? कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि जल विभाजक रेखा किसे कहते हैं और ज पंगाल की खाड़ी का अपवहा तंत्र, अरव सागर का अपवहा तंत्र और आंत्रिक अपवहा तंत्र. नेक्स्ट हैं, राजिस्थान की बनास, काली सिन, पारवती, आदी नदियां किस नदी में जाकर मिलती हैं? यह बंगाल की खाड़ी में पहुँचाती हैं. तो देखिए, गंगा नदी. तो सबसे बड़ी नदी हैं कौन सी हुई? गंगा नदी. ठीके, क्या हुआ कि राजिस्थान में बनास, बेड़च, कोठारी, काली सिन, यह चंबल में जाकर मिली. चंबल नदी जो है, वह है यम डेटेल में देखिए, मैंने चैप्टर में पढ़ाया है, तो आप लोग वहाँ पर जाकर अच्छे से रीट करिए और इन कोश्चन के आंसर देने की कोशिश करिए. अरब सागर में जल ले जाने वाली नदियां हैं. लूनी नदी, माही नदी, साबर मती, पक्षमी बनास और उसकी सहायक नदियां. ये सभी नदियां जो है, कहां पर जाकर गिरती हैं? अरब सागर में जाकर गिरती है राजिस्थान के जो पक्षमी भाग है वहां से होकर जाती है और अरब सागर में जाकर गिरती है ठीक है याद रखना है लूनी नदी, माही नदी, साबर मती, पक्षमी बनास ये सभी नदियां अरब सागर में जाकर गिरती है तो ये अरब आगर में जा रही हैं तो ऐसी नदियों को क्या कहेंगे आंत्रिक प्रभा की नदिया कहेंगे राजिस्तान में आंत्रिक प्रभा की मुख्य नदिया हैं घगर नदी बांड गंगा नदी कांतली नदी साबी नदी रूपा रेल नदी और मेडा नदी यह सबी आंत्रिक प्रभ नाम में इस नदी के बारे में बहुत पुछा गया है रूपारेल नदी. Next देखिए, question number 9 है, चमबल नदी का उध्गम स्थल है, कहां से निकलती है चमबल नदी? तो यह है मध्यप्रदेश में विंध्याचल परवत से निकलती है, इसका उदगम स्थल है मध्य प्रदेश में भिंधी आचल परवत ठीक है और देखिए राजिस्तान में ये नदी चितोर गड़ जिले में प्रवेस करती हैं उसके बाद ये कोटा जाती है बुंदी जाती है स्वाइ माधवपूर जाती है करौली जाती है दोलपूर जाती है और उसके बाद यह है, यूपी में जाके यमुना में मिल जाती है. चम्बल की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो याद रखना है, बनास, बेड़स, कोठारी, काली सिन्द और पारवती. ये सब ही चम्बल की सहायक नदियां हैं. राजिस्थान की बारह मासी सबसे लंबी नदि कौन सी है? यानि की सालों साल वो बहती रहती है, और सबसे लंबी है राजिस्थान की, तो वह है चम्बल नदि. ठीके, राजिस्थान की बारह मासी सबसे लंबी नदि कौन सी है? चम्बल नदि है. चंबल नदी राजिस्थान में कहां प्रवेश करती है तो यह हमने अभी देखा था कि जो चंबल नदी है उसका उद्गम स्थल्म MP से हो रहा है विंद्याचल परवत से और राजिस्थान में यह है चितोडगड जिले में भैसरोडगड तो यहां से प्रवेश कर जाती है राजिस्थान में चंबल नदी का बहाव शेत्र है तो देखिए 6 जिले हैं भैसरोडगड यानि चितोडगड में प्रवेश करती है फिर कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करॉली और धौलपुर चिके और इसके बाद यूपी में चली जाती है चंबल नदी राजिस्थान की कितने जिलेों में बहती है तो याद रखना है 6 जिले जो हब यह हमने देखे थे राजिस्थान का उध्योगिक नगर किसे कहा जाता है तो देखिए, कोटा जो है उध्योगिक नगर कहा जाता है राजिस्थान का चीके और जो की चंबल नदी के किनारे इस्तित है कोटा किस नदी के किनारे इस्तित है तो चंबल नदी के किनारे इस्तित है बनास नदी का उद्गम इस्थल है रासमजले की खमनोर की पहाड़ी से जनम लेती है इसी तरीके से यह नदी भी 5 जिले या 6 जिले यहां से होकर गुजरती है लगभग 5 जिलों से होकर ही गुजरती है बनास नदी बनास नदी का बहाव शेत्र है राज सम्मज, चित्तोडगर, भीलवाडा, टोंग और सवाई माधवपूर तो मैंने आपको बताया था कि 5 जिलों से होकर गुजर रही है बनास नदी जबकि चंबल नदी 6 जिलों से होकर गुजर रही है तो यह सबसे पहले राज सम्मज, जिले में खमनोर की पहाड़ियों से प्रारंब होती है उसके बाद यह चित्तोडगर जाती है, भीलवाडा, टोंग और सवाई माधवपूर में, रामे स्वर के निकट में यह चंबल नदी से मिल जाती है बनास नदी चंबल से किस इस्थान पर मिलती है तो मैंने अब यह आपको बताया था कि सवाई माधवपूर के पास यह है रामे स्वर के निकट चंबल नदी में मिल जाती है और चंबल जो है वह है यूपी में जाके यमुना से मिल जाती है तो इस तरीके से आप अपने माइंड में ऐसा बनाते जाईए कि ये नदी यहां से निकली है, यहां कई है और उसके बाद फिर इसका जो उद्गम स्थल से लेकर और इसका आंतो जो है कहां तक होता है को फिल करें और अपने आगे रखें हमेशा ठीक है उसके बाद चाहे आप हिस्ट्री पढ़ें जोग्रफी पढ़ें तो आपके दिमाग में यह चीज हमेशा रहनी चाहिए कौन सा जिला कहां पर है कौन सी नदी जो है वह है कौन से जिले से होकर गुजर रही है नेक्स्ट देखिए 20 है राजिस्थान में बहने वाली सबसे लंबी मौसमी नदी कौन सी है अब भी हमने क्या देखा था कि राजिस्थान की सबसे लंबी एक मास्त्र वर्ष भर बहने वाली तो वह थी चंबल अब क्या है कि सबसे लंबी मौसमी नदी जो मौसम की अकॉर्डिंग बह रही है वो केवल राजिस्थान में तो वह है बनास नदी यह 480 किलोमीटर लंबी बहती है और सब पूर्णते राजिस्थान में बहने वाली नदी है यानि केवल राजिस्थान में ही बहती है नेक्स्ट देखिए कुश्यन 21 बनास नदी की सहायक नदियां कौन सी है बनास नदी की सहायक नदियां मेनाल है कोठारी है पेडच है और खारी नदी है नेक्स्ट देखिए कुश्यन 22 लूनी नदी का उद्गम कौन से जले से होता है तो यह नदी अजमेर जले में गोविंद गड़ के पास में से निकलती है ठीक है और दो धाराओं के मिलने से इस नदी का उद्गम होता है तो कहां से निकल रही है यह है कौन से जले से निकलती है अजमेर जले से निकलती है चलिए, next देखिए, question 23, लूनी नदी का उदगम अजमेर के किस इस्थान से होता है तो याद रखिएगा कि अजमेर के गोविंदगड के पास में ही यह नाग पहाडी से निकलती है ठीक है, कई बार एक्जाम में जिला ना पूछ कर इस्थान पूछ लिया जाता है next देखिए, question 24 है, लूनी नदी का उदगम किन दो धाराओं के मिलने से होता है तो अजमेर जिले में गोविंदगड के पास से निकलती है और सरस्वती और साबर मती नामक दो धाराओं के मिलने से इस नदी का उदगम होता है लूनी नदी का बहाव शेत्र है, अब कौन-कौन से जिले से होकर यह गुजरती है तो यह बहती है अजमेर, फिर नागोर, पाली, जोदपुर, बाडमेर और जालोर होते हुए कच्छ की खाड़ी में जाकर गिर जाती है तो यह लूनी नदी जो है यह भी शेय जिलों से होकर गुजर रही है अजमेर, नागोर, पाली, जोदपुर, बाडमेर और जालोर नेक्स्ट देखिए लूनी नदी का पानी किस इस्थान के बाद खारा हो जाता है तो यह बाडमेर जिले के बालोत्रा के बाद इसका जलखारा हो जाता है या यह ऐसे भी पूछा जा सकता है कि लुनी नदी का पानी जो है किस इस्थान तक मीठा होता है तो यह कहां तक मीठा होता है यह होता है बाडमेर जिले से पहले मीठा होता है और उसके बाद मिर्ज लेके बालोतra के बाद में यह खारा हो जाता है तो यहां पर लूनी नदी की सहायक नदियों को याद रखना बहुत ही आसान होगा क्योंकि बहुत ही अजीब नाम है इनके जोजरी, बांडी, मीठडी, जवाही, खारी, सूकडी, सागी और गुहिया तो आज हम यहीं तक करेंगे और जितने भी question आप लोगों को करवाएं हैं यह question 27 तक इनको आप बार-बार पढ़िए, वीडियो बार-बार देखिए, सुनिये, जिससे की आपको याद हो सकें और बहुत ही बारीकी से आप यह काम करिएगा और यदि कोई भी आपको गलती यहां पर मिलती है क्योंकि देखिए, हो जाता है कभी-कभी, कि chapter हम लोगों ने पढ़ लिया है और question answer जो है, वो निकालने में, यहां type होने में, typing में कभी-कभार कोई mistake हो जाती है लेकिन कोई बात नहीं, next वीडियो में उसे भी सही करा दिया जाएगा तो कोई भी चीज गलत नहीं होनी चाहिए चलिए मिलते हैं, इसी तरीके से तैयारी करते हुए और PDF जो है वो आप लोगों को मिलती रहीगी, जिन्होंने भी course लिया है तो मिलते हैं next वीडियो में, thank you